सो हेलो गैस कैसे हो आप लोग स्वागत थे अब सभी का हमारे यूटुब चैनल से इंटर पॉइंट के अमर पढ़तों कि इस आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाल है आज की वीडिया आपको बताऊंगा कि फ्री फार पर ग्लिच फाइल को डिलीट फायल भी होता है ये सभी फ्री फार के फाइल और ग्लिच फाइल को डिलीट कासे करणा है रिमूग करते हैं पूरी जानकाली सुट रूम बताने वाल हो और आपको बताऊंगो कि क्या इन सभी को यूज करने से आपका एडिए ब Independence हो को करते हैं तो इस वीडियो को एंड त तो अभी गैसे हम वीडियो में टाइम वेश बिल्कुल भी नहीं करेंगे पूरी जानकरी आपको बिल्कुल सही से बताने वाला हूँ और बहुत अच्छे से एक्स्पेंड करने वाला हूँ तो देखी यह सभी जो glitch file होते हैं konfig file और भी बहुत सारे अलग-अलग file होते हैं तो यह सभी आप अपने free file में डाल लेते हो या फिर कभी-कभी automatically भी आजाता है और कोई-कोई बंडल में अलग-अलग दिखने लगता है आप अलग बंडल को सेलेक्ट करते हो तो दूसरा बंडल सेलेक्ट हो जाता है तो ये से भी ग्लिच होता है तो इनको यूज करने से तो उसमें का इस बहुत ज़्यादा रिस्क कराता है इसमें आपका ID बैन हो सकता है या फिर आपका ID पर्मानटली सस्पेंट कर दिया जा सकता है या फिर कुछ हफ्तो कली भी सस्पेंट किया जा सकता है तो आपको ये सब्धा को कभी भी अपने जो के डाटा रहाते हैं उसके बाद गीस आपको जो भी प्रावलम में glitch का, मतलब जो भी glitch हो जाता है, ड्रेस में glitch हो जाता है, तो यह से भी solve हो जाएगा, और जो भी config file या फिर कुछ भी file बगर है download करकर रखे हो, तो वो सब भी delete हो जाएगा, आपको घबराने की जूरत नहीं है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बड़ा process नहीं करना है, बहुत ही simple सा तरीका है, आपको simple से यहाँ पर play store पर चले जाना है, फिर यहाँ पर आपको लिखना है jet archiver application, यह जो application ने file को transfer करना नहीं है, file को extract करना नहीं है, मतलब आप जह जिफ file को extract कर सकते हो, और file के बहुत सारे feature रहते हैं, तो आपको simple से इसको download करना है, क्योंकि कुछ-कुछ phone में यह जो setting है वो नहीं रहता, तो आपको simple से इसको download करना है, अगर इसको download नहीं कर रहा हो, तब भी कोई दिकत नहीं है, कुछ-कुछ phone में यह जो setting बता रहा हूँ, यहाँ पर R5 में click करते हैं, फिर यहाँ पर देखिए, आपको मिल जागा Android option, simple से में click करना, फिर यहाँ पर आपको data option मिल जागा, अब देखिए, यहाँ पर काफी सारे यह देख सकते हो, जो भी application डाउनलोड करते हो, सभी के आपर data रहता है, तो यहाँ पर आपको free fire वाले देखना है, मतलब यहाँ पर free fire का जो file रहेगा, वो com.dts आचा कुछ रहेगा, तो आपको यहाँ पर simple से इसको ढूंड लेना है, तो यहाँ पर आपको com.dts free fire ऐसा वाला आपको file मिल जागा, simple से इसमें click करना, आप click करने के बात बता रहा हूँ, यहाँ पर दो file मिल जागा, तो आपको इसको डोनों को delete करना होगा, मतलब इसको file को delete करना है, यह जो file है वो expression pack वाला रहता है, मतलब कि आप free fire बाद जो expression pack बोलते हो, जिसको costume pack भी बोलते हैं, collection pack भी बोलते हैं, free fire dts और उसके अंदर contact catches भी रहता है, मतलब कि जो भी glitch वगएरा हो गया है, यह सभी easy के अंदर रहता है, तो उसको delete करना होगा, उसके बाद यह problem जो है, वो solve हो जाएगा, तो यहाँ पर आपको simple से com.dts वाले file को long press करना है, यहाँ पर आपको simple से delete का option में जाएगा, simple से file जो है इसको पूरा delete कर देना, delete करना एक बाद गिस यह problem जो हो 100% solve हो जाएगा, आपको फिर से लेकिन free fire में जाकर expression pack जो है, मतलब जो costume pack है उसको download करना होगा, तब यह problem जो है आपको फिर से दुवारा phase करना नहीं पड़ेगा, तो expression pack जो है आपका delete हो जाएगा, लेकिन यह problem को solve करने का सिर्फ यही एक तरीका है, तो आपको बता रहा हूँ इसको simpacit delete कर देना, यह जो problem है आटोमेटिकली solve हो जाएगा, और भी आपको कुछ भी करना नहीं पड़ेगा, तो इस तरीके से कैसा free fire के glitch को remove कर सकते हो, तो यही एक trick था जो मैं आपको अच्छे से explain कर दिया, तो अगर इस आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपका जो free fire का glitch था, उसको delete कर लिए होगे तो वीडियो को like जोरू कर देना, और चैनल को subscribe कर देना free fire के ऐसी informative वीडियो के लिए, so let's see भाई लोग मिलते हैं हमारे next वीडियो पर,